स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों Mutual Fund Plan के अंदर तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती हैं। पहला, फंड का एयूएम कितना बड़ा है, यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट फंड के अंदर लोगों ने कितना पैसा निवेश किया हुआ है। दूसरा, फंड का सीएजीआर कितना है, यानी कि कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रिपोर्ट। इसके अलावा फंड का एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चा कितना है, और दूसरा फंड कितना पुराना है। Mutual Funds के अंदर अगर आप पैसे को निवेश करते हैं तो ये कुछ ऐसी चीज़ हैं जिन्हें आप ज़रूर चेक करते हैं। लेकिन दोस्तों एक एक करके अगर आप Mutual Funds के इन सारे फंडों के डिटेल्स चेक करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। लेकिन यहाँ पर हम इस एक वीडियो में कम से कम तीन सौ इक्यानवे फंड की बात करेंगे और देखेंगे कि सबसे ज़्यादा किन फंड्स का यूएम है, यानी कि लोगों ने सबसे ज़्यादा किस Mutual Fund Plan के अंदर पैसे को निवेश किया है। दूसरा, उस फंड का सीएजीआर कितना है, और तीसरा, उस फंड का खर्चा कितना है, या फिर लगातार लास्ट थ्री ईयर से फंड का रिटर्न कैसा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो में हम काफ़ी एक साथ फंड डिस्कस करेंगे ताकि आप ये समझ पाएँ कि यहाँ पर लोग कितना पैसा किस फंड में निवेश कर रहे हैं। ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पस के लिए है, लेकिन दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और बिना समय गंवाए हम चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ कैटेगरी। सबसे पहला है फंड का नाम, दूसरा है सब कैटेगरी, तीसरा प्लान, यहाँ पर चौथा है फंड का यूएम यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट, तीसरा फंड का सीएजीआर यानी कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रिपोर्ट, और चौथा फंड का एक्सपेंस रेशियो। इसमें दोस्तों अगर हम सबसे पहले फंड की बात करते हैं तो यह है Parag Parikh flexi cap fund. Flexi cap category का यह फंड है, ग्रोथ प्लान है, डायरेक्ट प्लान ग्रोथ। और दोस्तों इस फंड का यूएम काफ़ी बड़ा है, यानी कि साठ हज़ार पाँच सौ उनसठ करोड़ रुपए लोगों ने इस प्लान के अंदर निवेश किए हुए हैं। और दोस्तों ये प्लान काफ़ी पुराना है, जबकि अगर हम इस फंड के सीएजीआर की बात करें, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रिपोर्ट की, तो यह है 23.43%। और दोस्तों इस प्लान के अंदर लगातार जो रिटर्न है वो काफ़ी बेहतर मिला है और फंड का एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चा ये काफ़ी कम है, 0.57%। यहाँ पर सेकंड फंड है एच डी एफ सी का मिड कैप फंड। दोस्तों मिड कैप कैटेगरी का ये फंड है, डायरेक्ट प्लान ग्रोथ, और इस फंड का यूएम काफ़ी बड़ा है, यानी कि साठ हज़ार चार सौ सत्रह करोड़ रुपए लोगों ने इस प्लान के अंदर निवेश किए हुए हैं, जबकि लास्ट थ्री ईयर से फंड का लगातार C A G R thirty one point two one percent है और फंड का expense ratio zero point seven five percent. Third fund है जिसका यूएम सबसे बड़ा है, वो है आईसीआईसीआई प्रू का blue chip fund. Large cap category का ये फंड है, यानी कि इस प्लान के पोर्टफोलियो में ज़्यादातर लार्ज कैप कैटेगरी के स्टॉक शामिल हैं। इक्यावन हज़ार पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए फंड का यूएम है, जबकि यहाँ पर फंड का C A G R twenty three point six zero percent last three year का, जबकि अगर हम एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो यह है ज़ीरो पॉइंट एट थ्री परसेंट। इसके अलावा H D F C flexi cap fund, दोस्तों यहाँ पर इस फंड का यूएम काफ़ी बड़ा है, यानी कि उनचास हज़ार छः सौ छप्पन करोड़ रुपए लोगों ने प्लान के अंदर निवेश किए हुए हैं। फंड का C A G R twenty nine point four six percent है लास्ट थ्री ईयर का और एक्सपेंस रेशियो zero point seven eight percent. जबकि निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप की हम बात करें तो ये फंड दोस्तों सबसे बड़ा ए होने की कैटेगरी में फिफ्थ नंबर पर आता है, छियालीस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा लोगों ने इस प्लान के अंदर निवेश किए हुए हैं। और यहाँ पर फंड के सी की बात करें लास्ट थ्री ईयर की तो थर्टी सेवन परसेंट है, जबकि अगर हम एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो यह है zero point seven nine percent का। इसके अलावा कोटक का फ्लेक्सी कैप फंड, दोस्तों ये फंड भी काफ़ी बड़ा है, यहाँ भी पैंतालीस हज़ार नौ सौ ग्यारह करोड़ रुपए लोगों ने प्लान के अंदर निवेश किए हुए हैं। फंड का C A G R last three year का ट्वेंटी परसेंट है, expense ratio zero point six three percent है, जबकि S P blue chip fund की बात करें तो चवालीस हज़ार आठ सौ उन्नीस करोड़ रुपए इस फंड का यूएम है। फंड का C A G R seventeen point eight one percent है और expense ratio zero point eight five percent. इसके अलावा आईसीआईसीआई प्रू का वैल्यू डिस्कवरी फंड भी है। दोस्तों इस फंड का यूएम इकतालीस हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए है। फंड का लास्ट थ्री ईयर का C A G R twenty eight point two seven percent, जबकि फंड का एक्सपेंस रेशियो वन परसेंट से ज़्यादा है। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आठ फंड आप देख चुके हैं, इसके अलावा और बहुत सारे फंड है। यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आप चेक कर सकते हैं कि किस फंड का कितना सी ए जी आर है। यहाँ पर हमने बहुत सारे फंड देखे हैं एक साथ, तो हम यहाँ पर अगर सारे फंड की डिटेल्स आपको बताएंगे तो इसमें टाइम लग जाएगा, बल्कि आप अपने हिसाब से यहाँ पर चेक कर सकते हैं सारे ही फंड कि किस फंड के अंदर कितना रिटर्न है और कितना फंड का यूएम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम पचास साठ या सौ फंड की भी बात कर लें तो दोस्तों आप देखेंगे कि सबसे कम यहाँ पर अगर अस्सी नंबर पर फंड है वो है आईसीआईसीआई प्रू का बिजनेस साइकिल फंड और इस फंड का यूएम है सात हज़ार सात सौ अट्ठासी करोड़ रुपये, जबकि यहाँ पर C A G R twenty eight percent है और यहाँ पर expense ratio zero point seven two percent. लेकिन दोस्तों अगर हम यहाँ पर चेक करते हैं कैटेगरी के हिसाब से, यानी कि C A G R last three year में सबसे ज़्यादा किस फंड ने दिया है, तो इसमें सबसे पहला नाम आता है Aditya Birla P S U equity fund. इस फंड का C A G R last three year का सबसे ज़्यादा है forty eight point six seven percent, जबकि अगर हम S B I P S U की बात करें तो फोर्टी फाइव परसेंट, आई सी आई सी का इंफ्रा फंड इसका फोर्टी थ्री परसेंट का C A G R, H D F C infra fund forty three percent, quant infra fund forty three percent, Invesco India P S U fund forty two percent, quant small cap fund forty two percent, जबकि निप्पॉन पावर फंड इसका है forty one point two eight percent. जबकि अगर हम सबसे कम एक्सपेंस रेशियो वाले फंड की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें सबसे कम एक्सपेंस रेशियो है वो है बैंक ऑफ इंडिया का mid cap tax saver fund. दोस्तों यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो कुछ नहीं है क्योंकि ये फंड दोस्तों एक सेविंग स्कीम है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ग्रोथ प्लान की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो प्लान है ये इक्विटी लिंक्ड प्लान होते हैं सेविंग स्कीम के, इनके अंदर लॉक इन पीरियड होता है, इसलिए यहाँ पर अगर पैसा निवेश आप करते हैं तो आपको सी ए जी आर ठीक ठाक मिल जाता है, एक्सपेंस रेशियो यानी खर्चा भी कम होता है और यहाँ पर पैसा ज़्यादातर इक्विटी के अलावा बॉन्ड्स में भी निवेश किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखेंगे कि ये कुछ ऐसे प्लान थे जिन्होंने लगातार जो रिटर्न है वो काफ़ी बेहतर दिया है। इसमें चाहे से आप सेक्टर वाइज Mutual Fund की बात कर लें या फिर यहाँ पर सबसे बड़े यूएम फंड्स की बात कर लें, जिन फंड्स का यूएम काफ़ी बड़ा होता है तो उसके अंदर माना जाता है कि यहाँ पर लोग ज़्यादातर पैसे को निवेश कर रहे हैं क्योंकि लगातार दस बारह साल से उन्होंने पैसे को निवेश किया और एक बड़ा फंड भी बनाया है। इसमें अगर पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड की हम बात करते हैं दोस्तों, तो ये फंड काफ़ी पुराना है और काफ़ी ये बड़ा फंड है। इसके अंदर राहुल गांधी ने भी निवेश किया हुआ है। इसके अलावा बहुत और पॉपुलर पर्सनैलिटी हैं जिन्होंने पैसे को निवेश किया है। तो दोस्तों, लगातार इस फंड ने रिटर्न भी काफ़ी बेहतर दिया है। Mutual Funds के अंदर शॉर्ट टर्म में भले ही करेक्शन हो, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का होता है तो आप एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।